वेलकम सार यार वो अल्बम चाहिए था लेकिन अल्बम तो बादशा बनाता है न अबै अरसेनिक अल्बम जो वाट्सेप पर आया है ओ ओ ओ अरसेनिक अल्बम वेट एक मिनिट लेकिन इसको आप खाएं कैसे नहीं मतलब गलोबियूस के साथ खाना होता है इसे हां क्या I mean आजी से खाना पड़ता है ओ अच्छा एक मिनिटा ये वेंटी वो राजु है ना बनिया एक पाव के लिए साब दाना बोल उसको पटा बटा तो ये जो हमेपैती मेडिसीन है अरसेनिक अलबम इस पर अल्रेडी मैंने एक वीडियो बना रखी है उपर आई बैटन में मैं उस से एक बार बात करते हैं इसी मेडिसीन के उपर लेट्स गेट स्टार्टेड तो सीन कुछ ऐसा है 29 जनवरी 2020 में इंडिया का जो हेल्ट डिपार्टमेंट है आयुश उन्होंने इंडिया पर के जो युनानी आयुरवेदिक होमियो प्रेक्टिशनर से उन सारे मेजर आप ट्रेटमेंट शुरू कर सकते हैं और वो उनकी नोटिस आज भी आप उनके ओफिशल वेबसाइट पर देख पाएंगे तो उन सारे लिस्ट आप मेडिसीन में से एक मेडिसीन जिसका नामे अर्सनिक अल्बम 30 पोटेंसी जो कि एक होमियोपेथी मेडिसीन है वो अर्सनिक अल्बम किस तरह कैसे काम करता है यह समझने से पहले आपको यह समझना होगा कि होमियोपेथी आखिर में क्या होती है वीडियो बड़ी इंटरस्टिंग बनने वाले इसलिए वीडियो को एंटर ज़रू देखिए बादवे होमियोपेथी यह कोई इंडियन चिकि होमियोपेथी का यह मनना है कि जिस तरह हर एक बीमारी के specific symptoms होते है उसी तरह हर एक दवा के भी अपने खुद के specific symptoms होते है इसलिए एक ethical medical practitioner जो की होमियोपेथी प्रेक्टिस करता है वो सबसे पहले तो patient को examine करता है उसका physical state समझ करता है उसके symptoms समझ देता है उसका mental state समझ करत है फिर accordingly उन symptoms को match करने वाली ऐसी दवा जिनके भी symptoms उस बीमारी के symptoms से match हो रहे है तो उस medicine को mother denture form में यानि alcoholic solution form में एक cylinder के अंदर जिसके अंदर globules सबसे पहले भर जाते globules सेने के शक्कर की छोड़ योड़ी साब दनी जैसी गोलिया आपने देखी रहेगी तो वो mother denture उस cylinder में भरके medicine को उन globules को proper shake करके उसे patient को दिया जाता है as a treatment तो homeopathic का यह principle अगर arsenic अल्बम पे apply किया जाए तो arsenic यह क्या है तो एक element है periodic table का जो एक metalloid category का होता है और arsenic की toxicity बहुत ही खतर नाग होती है वो आपके respiratory system को damage करता है और उसके symptoms भी कुछ-कुछ coronavirus के symptoms से male खाते तो जैसे कि मैंने previously पता है एक जहर ही दूसरे जहर को काटता है उसी तरह यह arsenic का जहर ही coronavirus के जहर को काटने में काम में आता है इस पूरी process में खयार रखा जाता है कि arsenic के toxicity को ह यानि कि arsenic यह molecular form में ना रहते हुए वो elemental form में convert हो जाता है जी है arsenic के यह जो nanoparticles है वो आपके अंदर toxicity create ना करते हुए आपको फायदा पहुचाते है और इतियास में नजर डाले तो yes arsenic अलबम ने कई सारे epidemics में अपना जलवा दिखाया है फिर जाए वो spanish flu हो, swine flu, sars, m ऐसे कई सारे epidemics में इस medicine ने बहुत अच्छा perform किया है एक आम इंसान के नजरिये से देखे तो एक common man जब बिमार पड़ता है तो alopathy practitioner के पास नी जाता है, alopathy medicine ही काता है, homeopathy को घास भी नहीं डालता है, यह परना की case में समझा जाए तो इस वक्त कोई option नहीं है, इस पर न नमस्कार करेंगे, it means homeopathy को जितना limelight मिलना चाहिए, उतना limelight नहीं मिल चुका है आज सक, thanks to the coronavirus, तो basically medical science में यह बहुत ही underrated branch रह चुकिये और इसको underestimate करने की बहुत सारी गलतिया इंसान आज भी कर रहा है, सबसे पहली गलती तो alopathy तो alopathy ने की express release को public करके, आब इनके official medical website पर आज भी जाओगे, तो easily information access कर पाओगे, हलाकि उसमें आज उसने साफ साफ मेंचन किया था कि यह notification सिर्फ और सिर्फ medical practitioners को है, लेकिन लोग पथा नहीं कैसे यह सब चीजे WhatsApp पे फैल गई, और लोग counter पर आने लगे कि यह अरसे इक album की medicine जो मुझे WhatsApp पर आई है, please आप म जार अगर आप भूल गए रहेंगे तो आपको बता दू, homeopath practitioners नाम के प्राणी आज भी पृत्वी पर आस्तित्वों में है, आपको थोड़े पैसे करच करने, थोड़ा time निकालने उनके पास जाना है, वो आपको examine करेंगे, आपके symptoms check करेंगे, अरसेनिक album की आपको सच में ज़रूरत है या नि वो चेक करेंगे, क्योंकि अरसेनिक album के अलावा और भी कई homeopathic medicines है, जो exist करती है, जैसेनियम हो, फिर चाहे वो, mercurious हो, या फिर influenzium हो, या urgentium हो, ऐसे कई सारे medicines exist करती है, तो accordingly आपके symptoms को match करने वाली दवा, वो आपको एक profile बना के prescribe कर देंगे, एक customized द अपोस करते, एक balance thinking होनी चाहिए, वो नहीं करते, government ने बोला है ना, बस, मैंने मोदी जी को vote किया है, मैं इस medicine के support में, मुझे medicine चाहिए ही चाहिए, at any cost, तो दूसरी गलती के बार में आपको बताने कि जा रहा हूँ, जो पहली गलती से attached है, यार मैंने medicine खा लिया अपना का को carry भी कर सकते हो ना, यार, दस जगल लेके जा रहे हो आप इस virus को, आई उस ने उनके official website में social distancing, personal hygiene, घर पे रहो, ऐसे कई सारे instructions दिये हैं, उने तो साफ साफ इंग्नोर कर दिया, हाँ, तवाई तो हम लोगों ने अच्छे से याद रखी, हम इन दुस्ता नहीं है, हमें ब आप कर चाहिए, तो जैसे कि मैंने बता है, होमेपेदी ये एक symptoms की basis पर काम करने वाली चिकित साफ बद्रती है, तो जिस patient के अंदर symptoms ही नहीं है, यानि कि इस medicine को जैसे कि पूरे population में distribute किया जा रहा है, free of cost में कही सारे सरकारी दफ्तरों में, military में, police department में, जिनके अंदर symptoms ह आई, उनको as a prophylactic, as a preventive measure ये medicine बाठी जा रही, तो ये थोड़ा सा होमेपेदी के principles को contradictory मुझे feel हो रहा है, I mean symptoms ही नहीं, तो आप medicine कैसे दे सकते हो, होमेपेदी क्या बोलता है, symptoms है, तो similar symptoms वाली दावा दो, तो ये थोड़ा मुझे समझ नहीं आया, logically, but अगर आप में से को होमेपेदी प्रैक्टिशनर है, तो इस बात का अगर मुझे answer दे सकता है, तो नीचे please comment box में mention करके मुझे बताईए, but yes, numbers की बात करें, तो past मैं जैसे कि मैं ने बताया, होमेपेदी कई सारे epidemics में अपना जलवा दिखा चुकी है, तो शायद को आवाईर्स के epidemics में भी यह काम कर जाए, तो इन दिनों सरकारी तोर पे घोशित की गई, इस प्रेस रिलीस को मद्दे नजर रखते हुए, कई सारे आत्मनिर्बर बिजनेसे उभर कर आए है, तो इन दिनों आपके घर का नजदी की फार्मसिस्ट आपको ऐसे सिलेंटर्स पेशते हुए दिखाई कोई 20 रुपे में, कोई 25-50 रुपे में इंसलेंटर्स को बेच रहे, लोग इसे खरीते होग यह नहीं सोच रहे कि यह कहां मैनुफक्चर हुई है, यह असली एनवार्मेंट में क्रेट हुई है, या बस ऐसा ही मार्केडिंग गिमिक के तोर पे बस शकर की गोलिया बेच र लिया हो, कैसे बता चलेगा? या सबसे आखिर में, सीरियसली आपको एक बात बताना चाहूंगा, फिर चाहिए वह आप मुझे भाई समझ के, या मुझे बेटा समझ के, या हस्बंड, बॉइफ्रेंड समझ के, कैसे भी लेकिन समझ लो यार, होमियोपेती यह थमिजदार पर चीकित सा पद्द दिये, ये कोई दादी मां का बेटुआ नहीं है, कोई भी मेडिसन हाट डालके निकाल लिया और ट्राय कर लिया, होमियोपेती की मेडिसन नो डौट मीठी रहती है, लेकिन मिठाई नहीं रहती, या ज़रौिए होमियोपेती में, जो मेडिसन आपके symptoms ठीक कर सकती है वो आपके अंदर अगर symptoms ना हो तो symptoms पैदा भी कर सकती है यह मैं नहीं बोल रहा होमेपथी के principles बता दे एक असली सच्चा ethical homeopractitioner सबसे पहले patient को examine करता है उसके symptoms समझ लेता है उसको psychologically analyze करता है उसके कई सारे पहलू को नजर में रखते हुए एक customized medicine प्रिपर करके देता है और ऐसी prepare की गई हुई दवा आपको side effect भी नहीं देती बलके आपको फायदा ही पहुचाती है एक अच्छा ethical homeopractitioner कभी भी आपको सिर्फ बिमारी का नाम सुनके medicine का course prescribed नहीं करता और patients को भी यह जानना बहुत ज़रूरी है कि कोई भी homeo medicine हो कोई भी medicine हो उन्हें हम anyway consume नहीं कर सकते बिना सोचे समझे ना सरकार पे ना किसी और पे पिश्वास रखना है तो अपने दिमाद पे रखो पढ़ाई करो आज हम आरपास internet है कई सारे किताबे हैं आज हम knowledge point of view आत्म निर्बर है हम सोच सकते हैं किसी भी whatsapp या facebook पे आने वाले message को पढ़के उसे seriously लेके self medication बिल्कूर मत कीजिए यह मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि whatsapp के कारण आज self medication एक social issue बनते जा रहा है कि आपने arsenic album की medicine अभी तक खाई है या नी और खाई है तो कैसे खाई है self medication से क्या doctor को पूछ के या किसी से सुनके कोई message पढ़के नीचे comment box में mention करके उज़े बताई है मिलते हैं आप से अगले वीडियो में till then like, share, subscribe bye bye और high five तो आपके घर के नजदी की हरेक medical store में लगबग ये ऐसी अवाइरस को ठीक करने वाली, प्रिवेंट करने वाली जोभी लूबी अऩरु इस झाल, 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 झाल